हाय हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन 1996 के डीजीएस के पेपर के सिविल का, जो कि CPC से रिलेटेड है। इसके अंदर आपका थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं आपको लिमिटेशन एक्ट का भी टच मिल जाएगा। अब यहाँ पे मैं आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूँ कि जो मेरा ये पेन था ये काम नहीं कर रहा है, इसलिए मैं लिख नहीं पाऊँगा। सो हम इस इस क्वेश्चन को ओरली डिस्कस कर लेंगे, तो प्लीज़ थोड़ा सा कॉपरेट कीजिएगा। क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और जो प्रोविज़न है उसको मैं समझा दूंगा ओरली, और जो केस यूज़ होगा वो उसका नाम भी मैं बता दूंगा और किस तरीके से आप इसका आंसर लिखेंगे वो भी मैं बता दूंगा। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो ये बोलता है कि ए एक व्यक्ति है, वो क्या करता है कि इमूवेबल प्रॉपर्टी का पोजीशन लेता है बी से, यानी कि ए एक व्यक्ति है, बी एक व्यक्ति है, ए बी से उसकी एक प्रॉपर्टी का पोजीशन लेता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये पोजीशन लेता है इसके लिए वो उसके ऊपर एक सूट किया होता है उसने, और ये जो पोजीशन उसने लिया होता है ये एक डिक्री के थ्रू लिया होता है, जिसको हम डिक्री ऑफ पोजीशन बोल देते हैं। तो ये चीज़ हमें क्लियर होगी, यानी कि ए ने एक डिक्री ऑफ पोजीशन ऑब्टेन किया अगेंस्ट बी, जिसके थ्रू ए जो है बी की प्रॉपर्टी का पोजीशन ले रहा है, और ये डिक्री जो होती है फाइनल हो जाती है, मतलब कि हमारा जो केस है वो फाइनली डिसाइड हो गया है। अब जब केस फाइनली डिसाइड हो जाता है उसके बाद पार्टी की यानी कि डिक्री होल्डर की ये नीड होती है कि उसको एग्जीक्यूशन फाइल करनी होती है। तो इस सिचुएशन के अंदर जो ए होता है जिसने डिक्री ऑफ पोजीशन ली होती है कोर्ट से, वो एक एग्जीक्यूशन एप्लीकेशन लगाता है 24/5/1979 को, कौन से प्रोविजन के चलते, ऑर्डर 21 रूल 35 सब रूल 3 के चलते CPC के, ठीक है। वहां पे एक तीसरा व्यक्ति जो है इसकी एग्जीक्यूशन को रजिस्ट करता है कि भाई मैं इसकी एग्जीक्यूशन नहीं होने दूंगा, इसका पोजीशन नहीं लेने दूंगा। इसके रिगार्डिंग ए क्या करता है, एक एप्लीकेशन फाइल करता है ऑर्डर 21 रूल 97 की CPC के अंदर ही, कि भाई ये एक तीसरा व्यक्ति है जो कि अपने आप में जजमेंट डेटर नहीं था, is a third person जो कि जजमेंट डेटर के थ्रू नहीं आ रहा है, कोई अपने आप में थर्ड पर्सन है और आके रजिस्ट कर रहा है, मुझे इस प्रॉपर्टी का पोजीशन नहीं लेने दे रहा और जो आपकी डिक्री एग्जीक्यूट हो रही है उसको एग्जीक्यूट नहीं होने दे रहा। तो इसलिए ये एप्लीकेशन लगाते हैं ताकि जो कोर्ट है वो डिक्री होल्डर को कोर्ट की हेल्प मिले और पुलिस की एड मिले और वो जाके वहाँ पे पोजीशन ले ले। तो जब ये एप्लीकेशन लगाता है decree holder order 21 rule 97 of CPC की 18/7/1979 को ये लगाता है, दो महीने बाद। तो ये जो इसकी एप्लीकेशन है डिसमिस डिसमिस हो जाती है कोर्ट के थ्रू, क्या कहते हुए कि ये बार्ड है लिमिटेशन एक्ट के हिसाब से आर्टिकल 129 के अंडर, ठीक है। ए फिर से एक और एप्लीकेशन लगा देता है ऑर्डर 21 रूल 97 की, और दोबारा से ये एप्लीकेशन जो है वो डिसमिस हो जाती है, ये बोलते हुए रेस जुडिकाटा की पहले सेम पार्टीज के बीच में जो question matter substantially and directly in issue था वो डिसाइड हो चुका है और फाइनली ऑन मेरिट डिसाइड हो चुका है, फाइनलिटी आ चुकी है उसके अंदर। तो इस बेसिस पे इसका ये डिसमिस हो जाता है। अब यहाँ पे आगे बोलता है कि ए जो है अब अपील के अंदर जाता है कि जो उसकी सबसे पहली एप्लीकेशन थी जो कि उसने ऑर्डर 21 रूल 35 क्लॉज 3 के अंदर लगाई थी, उसी को आप क्या कर लो, जो ऑर्डर 21 रूल 97 है ट्रीट कर लो और मेरी एप्लीकेशन जो है ये मान लो कि वो विद इन टाइम है और आप इसको डिसाइड कर दो। तो how will you decide the appeal, तो आप अपील किस तरीके से डिसाइड करेंगे यहाँ पे ये बोला गया है। तो अगर हम इसको समझें तो सबसे पहले ये ज़रूरत है, क्योंकि मेरे पास पेन नहीं है तो मैं लिख नहीं पाऊँगा, तो आप प्लीज़ थोड़ा, अ, समझने की कोशिश कीजिए कि यहाँ पे हमें दो, जब भी हम कोई आंसर लिखेंगे तो हमें सबसे पहले क्या करना है कि जो प्रोविज़न पूछा गया है उसको थोड़ा सा समझाना है। तो यानी कि बेसिकली इसने हमसे यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन को समझें तो दो प्रोविजंस पे फोकस किया है, एक ऑर्डर 21 रूल 35 क्लॉज 3 के ऊपर और ऑर्डर 21 रूल 97 के ऊपर। तो इन दोनों जो प्रोविजंस हैं इनको हमें सबसे पहले समझाना है जितना हमें आता है उस हिसाब से, देन आपको कोई केस लॉ पता है वो बताना है, एंड देन जो फैक्ट्स हैं उसके हिसाब से आपको आंसर देना है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो सबसे पहले हम किसकी एक्सप्लेनेशन देंगे, ऑर्डर 21 रूल 35 की देंगे। और दिल्ली जुडिशरी के अंदर बेसिकली हमारे पास बेयर एक्ट्स होते हैं, तो एज सच कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो जब आप ऑर्डर 21 रूल 35 क्लॉज 3 को पढ़ोगे, अगर मैं बेयरली रीड करूँ, अगर आपके पास बेयर एक्ट है तो उससे भी आप साथ में रीड कर सकते हैं। ये बोलता है कि where a decree is for the delivery of any immovable property, सीधी सी बात है कि भाई इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई डिक्री है, possession thereof shall be delivered to the party to whom it has been adjudged or such person as he may appoint to receive delivery on his behalf and if necessary by removing any person. सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड क्या है, any person bound by the decree, कि भाई अगर कोई व्यक्ति जो भी उस डिक्री से बाउंड है उसको आप हटा के भी उस प्रॉपर्टी का एग्जीक्यूशन करवा सकते हो, उसका पोजीशन ले सकते हो अगर आपको डिक्री ऑफ पोजीशन मिल रखा है तो कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी का। Who refuses to vacate the property, जो कि प्रॉपर्टी को वेकेट करने से रिफ्यूज कर देता है। तो यानी कि अगर कोई भी व्यक्ति जो कि बाउंड बाय द डिक्री है, अगर हम इसका लिटरल इंटरप्रिटेशन करें, जो भी व्यक्ति बाउंड बाय द डिक्री है, any person bound by the decree है, उससे ये प्रॉपर्टी वेकेट करवाई जाएगी अगर वो रिफ्यूज कर रहा है उस प्रॉपर्टी को वेकेट करने के लिए। ऑर्डर 21 रूल 35 क्लॉज 3 इतनी सी बात बोलता है, ठीक है। वहीं अगर हम ऑर्डर 21 रू-, रूल 97 के ऊपर आ जाएं, जो कि 97 से 106 जो रूल है ऑर्डर 21 के, वो बेसिकली रेजिस्टेंस और obstruction to the possession of immovable property के बारे में बात करते हैं कि अगर कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी को पोजेशन लेते हुए जब डिक्री एग्जीक्यूट हो रही है उस पर कोई रेजिस्ट या ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है तो आपके पास क्या रिलीफ रहते हैं, उसके बारे में बात की गई है। तो यानी कि ऑर्डर 21 रूल 97 क्या बात करता है, जो कि हमारी यहाँ पे सिचुएशन राइज हो रही थी, जैसे कि सी जो एक थर्ड पर्सन था आके आपको आपकी प्रॉपर्टी जिसका आप डिक्री ऑफ, अ, जो आपको पोजीशन मिल रखी थी उसको एग्जीक्यूट नहीं होने दे रहा था, आपको पोजीशन नहीं दे रहा था, तो उसका रिलीफ आपको ऑर्डर 21 रूल 97 के अंदर मिलता है, जो कि क्या बोलता है, अगर हम बेयरली उसको रीड करें और लिटरल इंटरप्रिटेशन उसका देखें तो ये बोलता है where the holder of a decree for the possession of immovable property, भाई जिसके पास भी इमूवेबल प्रॉपर्टी की डिक्री की डिक्री है, मतलब उसके पोजीशन की, और the purchaser of any such property sold in execution of a decree is resisted, या फिर जिसने उस प्रॉपर्टी को खरीदा एग्जीक्यूशन के वक्त, उस व्यक्ति को जिसके पास डिक्री ऑफ पोजीशन है उसको कोई रेजिस्ट करता है और ऑब्स्ट्रक्ट करता है कोई भी पर्सन उस प्रॉपर्टी का क्या लेने से, पोजेशन लेने से, he may make an application to the court complaining of such resistance और ऑब्स्ट्रक्शन। तो वो व्यक्ति जिसके पास डिक्री ऑफ पोजेशन थी वो कोर्ट के अंदर कंप्लेन कर सकता है कि मेरे को ऑब्स्ट्रक्ट किया जा रहा है और इस प्रॉपर्टी का पोजेशन नहीं लेने दिया जा रहा। और वहीं अगर आप जो रूल 97 है उसका क्लॉज 2 अगर आप पढ़ लेते हैं तो वो ये बोलता है कि जहां पे भी इस तरीके की कोई एप्लीकेशन लगेगी सब रूल 1 के अंदर, the court shall proceed to adjudicate upon the application in accordance with the provisions herein contained, कि जो प्रोविजंस यहाँ पे दिए गए हैं उसी हिसाब से उसको एडजुडिकेट करेगा। यानी कि अगर कोई थर्ड पार्टी आपके पास आके आपको आपकी डिक्री ऑफ पोजेशन को एग्जीक्यूट नहीं होने दे रही, जजमेंट डेटर नहीं, कोई थर्ड पार्टी की बात हो रही है, तो वहां पे आप ऑर्डर 21 रूल 97 के थ्रू कोर्ट की हेल्प ले सकते हैं कि आप पुलिस की एड के थ्रू मुझे यहाँ पे पोजेशन दिलवा दीजिए। और ये जो थर्ड पार्टी ने कोई ऑब्जेक्शन किया है ये यहीं के यहीं डिसाइड होगा, जो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट है वहीं पे, इसके लिए कोई इंडिपेंडेंट सूट नहीं होगा। इसीलिए ही इस प्रोविजन को डाला गया है कि अगर कोई अब ऑब्जेक्शन राइज हो रहा है जिसके अंदर फाइनल डिक्री आ गई है, तो कोई थर्ड पार्टी भी अगर ऑब्जेक्शन कर रही है, रजिस्टर कर रही है, तो उसको इसी एग्जीक्यूटिंग कोर्ट के अंदर आके करना है। वहीं अगर हम और इसको अच्छे से देखें तो हमें ये भी समझ आता है कि यहाँ पे जब ऑर्डर 21 रूल 97 को डिसाइड करेगा कोर्ट, तो merely on the basis of averments, जो भी आप बातें बोल रहे हैं उसकी बेसिस पे कोर्ट जो है डिसीजन दे सकता है। हालांकि ये तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर कोई एविडेंस चाहिए तो वो एविडेंस या विटनेस भी मंगवा सकता है कोर्ट पार्टी से, but on the merely on the basis of averments अगर कोर्ट को लगता है कि दोनों की बातों को सुन के कि नहीं ये चीज़ ऐसी होनी चाहिए, तो उस ऑब्स्ट्रक्शन या रेजिस्टेंस को भी डिसाइड कोर्ट, एग्जीक्यूटिंग कोर्ट ही कर सकता है ऑर्डर 21 रूल 97 के अंदर। अब जब हमने ऑर्डर 21 रूल 35 पढ़ा था, वहां पे हमने देखा था कि any person bound by the decree. अब ये जो एनी पर्सन वर्ड है ना, इसकी, इसके मीनिंग को एक केस के थ्रू ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने वाइडन किया। केस का नाम है श्रीनाथ वर्सेस राजेश, 1998 का केस है, एस सी सी 543 ए आई आर 1998। इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ये हेल्ड किया कि जो ये जो टर्म एनी पर्सन है, इसके अंदर क्या होगा कि सिर्फ आप उसी व्यक्ति को नहीं लोगे जो कि बाउंड बाय द डिक्री है। दैट मीन्स आप सिर्फ जजमेंट डेटर को यहाँ पे इंक्लूड नहीं करोगे, any person means any person जो कि आके ऑब्स्ट्रक्शन भी कर रहा है। तो यानी कि हमें ये समझ आता है कि अगर किसी व्यक्ति ने ऑर्डर 21 रूल 35 को मूव कर दिया, दैट मीन्स कि अगर कोई थर्ड पार्टी आके भी ऑब्जेक्शन कर रही है तो ये मान लिया जाएगा कि आपका ऑर्डर 21 रूल 97 अपने आप ही फुलफिल हो रहा है, क्योंकि ऑर्डर 21 रूल 97 भी तो यही बात कर रहा है ना थर्ड पार्टी के ऑब्जेक्शन के लिए। तो जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि जो आपका रूल 35 के अंदर एनी पर्सन वर्ड है, जो एनी पर्सन यूज हो रहा है कि जो कि बाउंड बाय द डिक्री है, उसके अंदर कोई थर्ड पर्सन भी इंक्लूड हो जाएगा, दैट मीन्स ऑर्डर 21 रूल 97 भी उसके अंदर इंक्लूड हो जाएगा। तो इसी रीजन की वजह से ये यहाँ पे अगर हम अपने फैक्ट्स को देखें तो सबसे पहले हमने लॉ को समझाया, प्रोविजन को समझाया, कोई हमें केस मिला वो बताया, और अब हम इसका आंसर देंगे on the basis of facts की जो लॉ और केस हमने बताया कि अब यहाँ पे ये इसने कंटेंशन ली, जो डिक्री होल्डर था उसने अपील में ये बोला कि जो मेरी ओरिजिनल ऑर्डर 21 रूल 35 वाली एप्लीकेशन थी उसी को आप ऑर्डर 21 रूल 97 की मान लो, तो ये बात बिल्कुल सही है डिक्री होल्डर की कि उसको माना जा सकता है, क्योंकि जो मैंने आपको रीजन दिया उस वजह से, क्योंकि वो जो एनी पर्सन वर्ड है ऑर्डर 21 रूल 35 के अंदर वो उस व्यक्ति को भी इंक्लूड कर रहा है जो कि कोई थर्ड पर्सन आके ऑब्जेक्शन कर रहा है, वो सिर्फ उस पर्सन को इंक्लूड नहीं कर रहा जो कि बाउंड बाय द डिक्री है। एनी पर्सन मीन्स कोई थर्ड पर्सन भी, तो that means any person bound by the decree means कि अगर कोई थर्ड पर्सन, पर्सन भी आ रहा है तो वो भी उस डिक्री से बाउंड माना जा रहा है। इसलिए अगर आपने ऑर्डर 21 रूल 35 की एप्लीकेशन लगा दी और ऑर्डर 21 रूल 97 बाद में भी लगाया जा रहा है, बियॉन्ड लिमिटेशन पीरियड भी लगाया जा रहा है, तो उसको बियॉन्ड लिमिटेशन पीरियड नहीं माना जाएगा। ये मान लिया जाएगा कि जो आपने ऑर्डर 21 रूल 35 की एप्लीकेशन लगाई है वो सही एप्लीकेशन है, और अगर कोई थर्ड पार्टी भी ऑब्जेक्शन कर रही है तो उसी एप्लीकेशन को ऑर्डर 21 रूल 35 की एप्लीकेशन को ही आपकी मेन एप्लीकेशन मानते हुए उस थर्ड पार्टी से भी बचाया जाएगा। तो यहाँ पे जब अपील में अगर जाते हैं तो जै-, जैसे कि इसने पूछा है how will you decide the appeal, तो आप ये, अ, डिक्री होल्डर के फेवर में डिसाइड करोगे कि हाँ जो वो बोल रहा है कि जो ऑर्डर, अ, ट्व-, 21 रूल 35 की एप्लीकेशन है उसको आप एक ही मान लो ऑर्डर 21 रूल 97 के साथ, तो ये उसकी कंटेंशन बिल्कुल ठीक है और आप उसकी एप्लीकेशन को अलाउ कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये समझ आया हो कि किस तरीके से हम इसका आंसर लिख सकते हैं। Although I don't have pen, तो हो सकता है कि थोड़ी सी कंफ्यूजन हुई हो, बट मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है कि आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ आए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आ, मैं जल्दी ये पेन अरेंज कर लूँगा ताकि, आ, हम लिख के भी इनके आंसर्स को देख सकें। और अगर इसके अलावा अगर आप, अ, जुडिशरी की कोचिंग लेना चाहते हैं तो जो आपकी स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा है उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपनी क्लासेस जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं, जहाँ पे हम इसी तरीके से प्री एंड मेंस की तैयारी करते हैं। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, इन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching this video.